हेलो दोस्तों गुड मॉनिंग सबको तो कल खाना खाने के बाद हम होसल बापस चले गए सुबह आए तो अभी हम दुबारा बैंफ हाई वे हैं तो आज का प्लान हमारा यह है कि इस माउंटिन को चड़ना है इसकी हाइक के करीब 4.5 किलो मिटर का राउंट रहता है तो छोट चोटा सा माउंट टनल तो इसकी डिटेल भी सारी आपको आल ट्रेल अप्लिकेशन में मिल जाएगी कितना बड़ा है कैसे कैसे आप जा सकते हो किस लेवल का हाई कैस का तो चले चलो तो वहां से नहीं जा सकते हैं क्योंकि थोड़ा सा डीटूर है यह पूरे काउंट से मही तो हमें यहां से जाना पड़ेगा चलो नेका छोटा सिली कोशिन चड़ना हमने वह है और जहां हम इस तरफ रहे हैं जिसकी शुरुआत यहां सोगे न पहार को राश्य होते हैं अच्छा स्लोपी से जहां से स्टार्ट होगा माउंटेन है यह पीछे पुरी सोसाइटी है तरनोल मांटेन त्रेयर 0.3 किलेमेटरश तो नेपर रहते हैं तरनोल मांटेन-वाउंटेन ट्रेयर यहां स्मीरी मिर्ए फेल स्टार्ट सर्फूपी ते टृंटेयर सिली पोइंट हेल तू चड़ जाएगा मैं रही जाओगी तेरा जोश देखके कोई छोड़ा सा अपडेट अप्डेट अभी हाइक चालो नहीं हुए है हाइक अभी शुरू होगी और इनकी टाइटा फिस अभी हो चुकी है क्या हुआ मैं बैक पकड़ के चल रही हूँ तो बिना बैक के चल रहा है तो बैक अच्छा बाला ले लो ना तो गेटो रेड की बोटल तीन चार पानी की बोटल थीन चार दो बोटल है खाली है हुआ खाल ऊसर है हां एं अाउस दिजोश अभी तो तुम्हें लो बोला था कैमरा वने ते तुम्हें आई बोल दी लोग उतर के पिए ने लगगे उदुर देखो वकर के या उपकर के भी आगें हैं हम अभी ताग यहां पर सीटिंग कर रहें कैसे चड़ें निगा है च हम इतरह चले भी और 200 मीटर बढ़ा भी दिया हमने चलो तो यह है मांटें चड़ा देटी तनल मांटें ट्रेल चाह राइट में राज्ता जाए गरा डाउंटन बैंफ के लिए लेफ्ट में तनल मांटें ट्रेल राइट हम ने बोल हम ने बोल मैं वोल तो और ये में अधर और ये मेंगा का फ्यूचर अन्हा इसे हैट कर रही होगी अब तो और ये मेरी पर्चाई स्ट्रॉंग पीस तो वो जो डी टूर लिया था न हमने तो डी टूर की वज़ए से हम आये यहां से ऐसे ऐसे करके इधर से करीब ऐसे ऐसे आया है और एस पर हाइक जो है अप्लिकेशन में दिखाया यह वाली हाइक हम अलड़ी कर चुके है क्योंकि हम यहां पे इस समय तो छोटा सा अपडेट ताकि शायद वो फ्यूचर में कभी आओ तो यह आप इधर से शुरू कर सकते हो हम यहां पे से उस टाइम तो हमें पता नहीं था इसका तो अब हमारी हाई यहां से शुरू होगी और यहां तक हम दे जाना है चलो यह नीचे से आ रहा रहा रस्ता और यह अपर हाई का पाट का नाम ना हाइक नहीं होगा पिस पाट का नाम होगा फन विद मेगा क्या होगा मेगा जब सारे जन आख बारा बारा घंटे घर में टीवी के सामने बैठे रहोगे तो उठो और निकलो अपने अपने घरों से बाहर है तभी तो ऐसी हाइक कर नोती आख रहा यह अपने टेस्स लेने के लिए बोला भी नी जारह है क्या बलता है अपनी अकाच जान नी अपना बज़ट अपनी अकार है वेर यू स्टेंड है है और सीधा चलने के प्रेक्टिस करें मेगा की तरह टेटाना चले है ऐसे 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 यह यह बढ़िया वीडियो है फन विद मेगा पहली बार आई है दंग से मेरी किसी वीडियो में है न तो मैंने उतार दिया स्वेट शर्ट हम में आगे पत्वी सी टी-शेट में और ये सिर्फ मेरी मजबूरी के किसी बैट्री है जब कुछ है कर रहेंगे नेगा और प्यस्ली कर रहेंगे तेड़ किलो मीट्र वार रहेंगा अच्छा यह स्वेशल यह मेसेज होता है मेघा के लिए मेघा के लिए हमेशा इसका लाला चाता है शॉटकट का कि यहां से चले यहां से चले तो यह है बैफ टाउन कैंँ और वह första साथ जिसमें साथ शॉटब चाटि चारव से पाझच जॉटकंच तो भी करेंगे को इक कोई ब्रैंट स्पॉँसर करेंगा ना यहां करेंगे छैन व可 fresh ब्रेंड स्पॉंसर करो, फेर्मॉंट होटल में एक रात का जैसे ही देखा, कैमरा ओन है एक्स्प्रेशन चेंज थोड़ा नाच के रिखाओ, हलका सा हाँ, जोश, ग्यागनाम स्टाइल इतना भी टफ नहीं है इतना सोच रख़ता दिमाग में इजी है, बीच में से थोड़ा स्टीप आ जाता है बागी ठीक है अब जोसे आगे स्टीप दिख रहा है पुरा लोजी कोई गैटरेट खुल गई है गैटरेट, ओजे कोई पेड़ प्रोमोशन नहीं है अब इतने बड़े नहीं बुरा कि गैटरेट उजे बागी अब इतने बड़े नहीं होड़ा कि गैटरेट बूजए प्रोज करेगा फ्रोच करेगा तो, congratulations लेजी और में भी और आफ सब कोभी यह रीच्ट थाप अव टनल बाफ पॉल्स मॉट्र मांटें कि उसमें का लिखा है अवा कि एज सिवी पार कि ओ है कि इसमें का लिखा है इजी था एकर अचा देना ता अच्छिली टनल मांटरिंगे ने दो व्यूज एक बैक साइड वाला व्यू जहां से ट्रांस केनेडा हाई वे दिखता है और गॉल्फ पॉर्स व्यू जो मैंने फूटज दिखाया होगा बीच में पहले और एक है सीटी का व्यू जिसमें आपको बोर इवर दिखती है फेमो सब्सक्राइब कर दो तक नजर नहीं आया इसलिए वह में लेटेते हैं में हैंना में हैं संदर्स्टॉर्म तो चले जाओ तुछ देखी राइक पार्किंग के बाद वाला पार्किंग के बाद स्टीप है तो इसके बाद तो अच्छा है वर्थित है पुरा और पानी पून सारा कुछ लाने की ज़रूरत है एक बोटल बहुत है बहुत ही जल्दी खतम हो जाती है एक बोटल बहुत है हम तो यह दो गेटरेट की 700-700 ml की बोटले और क्या दो पानी की बोटले दो स्नीकर दो काइंड के बार वह इतना बड़ा हाइक नहीं थी उतना तो उसको लाने मे होगी हमारी हाइक और काफी देर हम बैठे रहे तो उपर हमारे दोस्तों मिलके हमारे को दिव्वे और शेरी वह हमारे घर के आटली 15 मिंट की दूरी पे रहते हैं तो अब ही चलते हैं नीचे खोड़ा देखता है डीनर खोड़ा भूग अभी लग तो निर की कि हमने अनेर जी बारोगर अब प्रोटिकन बार्ग खापी खाली थी तो पांच जगह में पताना चाहूंगा अगर आप पहली बार आ रहे हैं तो कौन-कौन सी पांच जगह मस्ट विजिट हैं वो घूमनी ही घूमनी है अगर आप आ रहे तीन चाहीं के लिए तो सबसे पहले है सेलफर माउंटेन जिसमें आप गंडोला राइड लेते हैं सेकेंड है लेक लूइस स्लैश मुरेन लेक क्योंकि यह दोनों आसपास ही है थर्ड है जॉंस्टन कैनियन फॉर्थ है लेक मिनिवांकर रूट और पांच वह हैं बैफ टाउन स्लैश को रिवर साइड वॉक यह पांच मस्ट विजिट जगह हैं गुमनी है मिड में आगे नहीं अपर अपर ट्रेक हमने कर लिए अपर हाइक हमने कर ली अपर मांटन बोलते हैं तो कुछ ऐसा कुछ बोलते हैं अपर अपर मांटन बोलते हैं तो यहां से हमें टेक्निकल इदर से आना चाहिए था सुबह बटन वो डी टूर की वैसे उदर से आये थे अब आप से हम लेकिन यहां से जाएंगे अब यह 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 नहीं चीज है मुझे अच्छा लगता है कि जाने का रसता लोग और आने का रसता कम अगले को क्यों अब यह स्कूंद टेक्निकली ट्रेल यह यहां से शुरू होती है जो म beastने दिखेगा एक रसते इसके दूसरा जाता है वो क्याएंटर से निकलता है तो तो आछ सब्सक्राइब करते अ मअ तो अब यहां से तो हम बापस आगे हैं लेकिन हम हमें यहां से डाउंटान और जाना है वो है करीब 0.8 km जाना है तो हो गया है पुरा बहुत ही अच्छी है यार आओ करके आओ बड़ी आए यार यह बैफ के महले है वेगो बैफ की गलिया हाँ यार हम वहां थे उस वाले टॉप पे न ऐसे करके उपर ओके तो भी यह चड़ा है और नेक्स हम वो चड़ेंगे गंडोरा वाला है सलफर मांटें बड़ा भी है चलो इसके लिए भी थोड़ी हिम्मत जटाते हैं यह वो जगह है जहां पर कला हम आइस्क्रिम धा रहे थे और क्या लाइन लगी होती है बिजनस खोलो पर ऐसा खोलो कि लाइन लगके भी कर ना कर दो शाहिते हैंता ज्यासं जयसा में आपको पता था नहीं में पीक पर दो में को हमैरे को एक इसिरम मिला थे दैवी शहयर ए तो यह हैं वो जो में मिल खोड़ा और कभी-कभी हमेरे फॉलो करते हैं तो थोड़ अपने लेना यह शेरी जो है कोरिग्राफर है इनका इंस्टाग्राम पेज ने तो तो कितनी भी वेडिंग वेडिय। वेडियंग डास पर ने तो वह उनका इंडिया में बी और कैनेडा में भी है तो कभी आपको जूरूरत ह आपके इस्टेमर पीज़गा है और अभी हमने साथ ने लुज किया क्या क्योंकि उबर ही प्लाइन कर लिया था तो यह जा रहे हैं अपने रस्ते हम जा रहे हैं अपने दस्ते हैं काड़ी से जाएंगे हैं पस्ते जाएंगे ठीक है हमारे ब्लॉग बनाना है तो हम दो लेकिन हमने उनसे बात करा एमेल करा था उनिट के सब्सक्राइब कर सकते हो अगर अपने टिकेट बुक करा लिया और बाइचांस आपको प्लान कैंसर करना पड़ रहा है तो आप उसको पोस्पोन करा सकते हो एस पर अवेलिबिलिटी वह सब ड्मैनेजबल है बट रिफंड करने एक वह सब्सक्राइब गड़ देखा दाए और पॉच्छन को अब कुछ बी ओ तो मुझे पूचे मुझे तो ने इस पूछे मुझे देए इंस दिनों में भी होती है तो वह आप स्केडूलमें उनकी वैसे चेक कर लेना कोई कोश्चन ओ कुछ भी ओ तो मुझे मुझ पूछे मुझे डीम करें इंस्टारम कोई नी और प्लीज मुझे सब्सक्राइब करें मैं दुवारा बोल ओ छोटा का सेवर माग रहा हूं से चैनल सब्सक्राइब करने का अजी तो अब बात करते हैं हमारे मेन एकसेंस की तो हमने एक कार शेरिंग करी थी फॉपर Wyan जिसमें हमें 25 डॉर की पर सीट मिली थी एक तरफ का तो दोनों का मिलाके हमारा 50 डॉलर लगा राफा हमारे स्थे की तो हमने जो बूकिंग कर रही थी हमें केंड़ॉर में इक एक सब्सक्राइब कर आए था और अगर आप family हो बच्चे के साथ जिनके पास hostel में रुखने को option नहीं है तो आप airbnb और hotels book करा सकते हो तो जितने भी सस्ते airbnb's और hotels होते हैं वो बहुत पहले ही book हो जाते हैं तो जितना हो सके आप advancement book करा हो तो आपको सस्ता मिल जाएगा और first day तो हम canmore में थे तो अब बात करते हम second day की तो second day हमने canmore से बैंफ up down किया था जिसमें $6 की पर राइड है एक बंदे की तो हमारा total $24 लगा canmore से बैंफ और बैंफ से वापस शांग को canmore आने का और बैंफ के अंदर अंदर ट्रैवल करने के लिए हमने $5 का एक pass ले लिया तो वह हमारा पड़ा दोनों का $10 का इसके बात आते हम third day पर तो third day पर हम खाली canmore से सिर्फ बैंफ गए दे वह $6 per person same price तो वहां हमारे लगे $12 और वापसी की जो booking थे हमारी बैंफ to Calgary bus से ही थी on it से जो $10 per person तो हमारे वहां लगे total $20 बैंफ से Calgary आने तक के तो total खर्चा जो हमारा आना जाना रहना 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 दो दिन दो रातों का हुआ हमारा total $396 जो की under $400 के दिन्दर हमारा हो गया और बाकी खाना पीना या बाकी activities करना वो सब obviously एक्स्ट्रा था तो उसकी कोई limit नहीं आप खाना कितना भी सस्ते में खा सकते हो कितने महंगे में भी खा सकते हो और activities unlimited है आप कितनी भी activities करो तो उस prices को हमने इसमें इसमें इंक्लूड नहीं किया है क्योंकि वो हर परसं का अल जाना चाहिए मोटर बोर्ड के जिए कायाकिंग भी कर लो तो वो 40-50 डॉलर की होती है मोटर बोर्ड करोंगे तो महेंगी होगी तो इन शौट टोटल हमारा करचा वो अंटर 400 डॉलर आना जाना रहना ठीक है आए आए तो यह लोकेशन आए जहाँ पर बस उतारती है एक दम कल्गरी टावर के पास ही और कल्गरी टावर तो अभी हम पहुंच चोके हैं कल्गरी घर वापर और यह कल्गरी का सेकेंड स्टॉप था टोटल तीन स्टॉप हो दें कल्गरी में एक नौर्थ में को यहां है कि इस स्कूटर करते हैं लगल और दो और यह से स्कूटर से घर जाते हैं तो thank you so much पूरी वीडियो को यहां तक देखने के लिए आई होप आपको यह पूरा ट्रेप हमारा पसंद आया हो वीडियो को लाइक कर दो, सब्सक्राइब कर दो चैनल को और थोड़ा सा शेर कर दो जो बैब सा फ्लैन करना चाते हैं और कोई भी कॉशन हो तो प्लीज मुझे कमेंट सेक्शें में पूछो हो या मुझे इंस्सेग्राम पर दिम करो लिंक सब के नीचे ओंगे तो जल्दी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए बाई बाई बाई